Rajasthan से एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है। शायद खबर को सुनने के बाद आपका दिल भी पसीज जाए। आपको बता दें, Rajasthan के एक जिले में टीचर ने बच्चे को पीट पीट कर मार डाला। आपको जानकर हैरानी होगी कि टीचर ने बच्चे को सिर्फ इसलिए मारा क्योंकि बच्चे ने टीचर के घड़े से पानी पिया था और बच्चा अनुसूचित जाति से संबंध रखता था। आपको बता दें, इक्कीसवीं सदी में भी छोटी मानसिकता के चलते माँ-बाप ने अपने एक बच्चे को खो दिया। बता दें कि माँ-बाप बच्चे के इलाज के लिए गुजरात तक गए और 25 दिन इलाज के लिए भटके, लेकिन कोई भी उन माँ-बाप की मदद करने को तैयार नहीं था। परिजनों ने सूत्रों के मुताबिक बताया है कि बेटे का 23 दिन लगातार इलाज चला है। जानकारी के मुताबिक पिटाई में बच्चे की कान की नस फट गई थी। जानकारी के मुताबिक पहले बागोड़ा, फिर भीनमाल, डीसा, मेहसाणा, उदयपुर और बाद में अहमदाबाद के सिविल अस्पताल में बच्चे को भर्ती करवाया गया। 6 अस्पताल के डॉक्टर्स ने बच्चे की जिंदगी बचाने की बहुत कोशिश की, मगर अंत में सारे प्रयासों पर पानी फिर गया। बता दें, 100 से ज्यादा अनुसूचित जाति और जनजाति से ताल्लुक रखने वाले बच्चे उसी स्कूल में अभी भी पढ़ते हैं। जानकारी के मुताबिक ये मामला Rajasthan के Jalore का है, जहां पर बच्चे को पीट पीट कर टीचर ने मार डाला। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सियासत गरमाने के बाद ट्वीट किया और घटना की निंदा भी की है। इतना ही नहीं, आपको बता दें, सांसद हनुमान बेनीवाल ने भी ट्वीट कर सरकार को घेरा है, जहां उन्होंने कहा है कि एक तरफ देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और दूसरी तरफ हमारे पश्चिमी Rajasthan के कई हिस्सों में अभी भी सामंतवाद हावी हो रहा है। अभी के लिए केवल इतना ही, लेकिन ऐसे ही ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट से हमेशा जुड़े रहने के लिए देखते रहिए punjabkesari.com।